यह जो प्रोड़क्ट है नमस्कार दोस्तों यह जो प्रोड़क्ट इसका नाम है M.W.E.Fruit and Veggie Wash यह प्रोड़क्ट जो है जो मेरे हाथ में है 5 ml का ठकन है यह सारे के सारे सर्फेस जर्म्स को रिमूव करता है सर्फेस पेस्टिसाइड्स को रिमूव करता है यह सामने बर्तन के अंदर सफेज चावल डलेवे हैं वैक्स को रिमूव करता है सर्फेस हेवी मेटल्स को रिमूव करता है डर्ट को रिमूव करता है और किसी तरह का कोई रेसिड्यू नहीं रखता है यह 5 in 1 प्रोड़क्ट है 500 ml का यह प्रोड़क्ट है बहुत ही कम रेट में जिसकी MRP आप देख सकते है 249 है यह हमें मुश्किल से 238-39 के आसपास पढ़ता है यह मैंने इसमें 5 ml वेजी वाश डाल दिया तो हमें इसमें क्या करना है हमें हमने राइस के अंदर वेजी वाश डाल दिया है राइस को उसमें सोक करके रखना है जैसे कि आप देख सकते हैं राइस अब इस राइस के अंदर जितनी भी इंप्योरिटीज है जैसे 5 इंप्योरिटीज मैंने आप से शेयर की अगर किसी पॉर्म में डर्ट, जर्म्स जो भी है सारे के सारे इससे रिमूव हो जाएंगे और सारे के सारे cancer producing carcinogens जो हैं वो रिमूव हो जाएंगे यानि एक healthy rice त्यार हो जाएगा इसको कैसे त्यार करना है 5 ml को एक लीटर पानी के अंदर चावल या दाल या कोई भी फल या सबजी डालनी है और उसे 5-7-10 मिनट तक उसको डुबो के रखना है डुबो के रखने के बाद में उस पानी को अलग कर दीजिए और चावल को दाल को फल को सबजीयों को अच्छी तरह तीन से चार बार साफ पानी से दुबारा साफ कर लीजिए इसमें किसी तरह का कोई केमिकल नहीं है यह बहुत ही शांदार प्रोड़क्ट है और एमवे के द्वारा हम सब लोगों को हेल्दी रखने के लिए बनाया गया है सो स्टे हल्दी यह राइस था जिसे मैंने एमवे होम वेजी एन फ्रूट वाश के अंदर मैंने डिप किया था तो आप देख सकते हैं राइस का कलर किस तरह से यह वाले राइस थे अब मैंने इस राइस को इस बरतन में दस मिनट के लिए विगो करके रखा था अब यह जो पानी है मैं इसको तीसरे बरतन में ड्रेन कर रहा हूँ आप देख सकते हैं पानी फ्रूट वेजी जो सॉलुशन था जिसमें चावलों को हमने सोक किया था विगो के रखा था इसको मैंने ड्रेन कर दिया ठीक है आप देख सकते हैं राइस के कलर एकदम साफे जख हो गए हैं और मैं यहां आपको वापस दुबारा याद दिलाना चाहूँगा कि इस फ्रूट वेजी सॉलुशन के अंदर जिसमें हमने चावल को दाल को हम फल सब्जियों को डिप करके रखते हैं दस मिनट के लिए 10 से 15 मिनिट भी आप डिप करके रख सकते हैं इसको पानी को अलग करने के बाद में इस चावल को या कोई दाल या फल या सबजी को 2 से 3 बार साफ पानी में हमें वापस से क्लीन करना है इसमें कोई केमिकल नहीं है लेकिन इसके अंदर किसी भी तरह के रेसिटूनी रई सॉल्यूशन का कोई भी कत्रा नहीं है इसलिए हमें इसे 2 से 3 बार साफ पानी से दोना है आप देखिए एक तंग क्लियर हो गए है राइस इसके अंदर की जितने भी जर्म्स, डर्ट, वैक्स, हेवी मेटल्स जो भी सारी चीज़ें इससे निकल चुकी है ये सारी के सारी चीज़ें कैंसर बनाने वाली होती है इनको कार्सिनोजन एलिमेंट्स कहते है बहुत शांदार प्रोड़क्ट है आप लोग सब इसे यूज़ कीजिए हेल्दी रहिए, पुरे परिवार को हेल्दी रखिए धन्यवाद, हम इस तरह के बहुत सारे और वीडियो लगातार लेके आते रहेंगे मैं चाहूँगा आप हमारे वीडियो को लाइक करें कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों और फैंबली के साथ में शेयर परें थेंक्यू, लव्यू आप